सुप्रभात मेरे प्यारे छात्रों, आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। हिंदी की कक्षा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज हम इस वीडियो के माध्यम से पाठ तीन मीठी बोली पाठ का वाचन करेंगे। इस पाठ का उद्देश्य छात्रों में शिष्टाचार की भावनाओं का विकास करना है। तो आइए सर्वप्रथम हम नए शब्दों का उच्चारण करते हैं। झोपड़ी। जंगल में अनेक झोपड़ियाँ बनी थी। क्रोध। हमें क्रोध नहीं करना चाहिए। अंधा। हमें अंधे व्यक्ति की सहायता करनी चाहिए। कृपा। हे भगवान, सब पर कृपा करो। नम्रता। हमें सबके साथ नम्रता के साथ व्यवहार करना चाहिए। सेवा। बुजुर्गों की सेवा करने से भगवान खुश होते हैं। आइए अब हम पाठ का वाचन करें। एक राजा था। एक दिन वह अपने सेवक के साथ जंगल में शिकार करने के लिए निकला। दोनों जंगल में पहुँच गए। गर्मी का दिन था। चारों तरफ धूप खिली हुई थी। राजा जंगल में पहुंचकर विश्राम करना चाहता था और उसे बहुत प्यास लगी थी, तो उसने अपने सेवक को आदेश दिया कि सेवक जाओ, हमारे लिए कहीं से पानी लेकर आओ। राजा की आज्ञा का पालन करने के लिए सेवक जंगल में पानी लेने के लिए निकल पड़ा। जंगल में उसे एक झोपड़ी दिखाई दी। झोपड़ी के बाहर एक साधु तपस्या कर रहा था। तब सेवक ने उस साधु को कहा, अरे ओ अंधे साधु, जा मेरे लिए पानी लेकर आ। मेरे महाराज प्यासे हैं, उन्हें पानी चाहिए।
सेवक की कटु वाणी सुनकर साधु ने पानी देने से इनकार कर दिया। सेवक क्रोध में आकर राजा के पास वापस लौट गया और राजा को सारी कहानी सुनाई। तब राजा को समझ में आ गया और राजा स्वयं साधु के पास पानी लेने के लिए चला गया। राजा ने साधु से कहा, हे महाराज, मैं प्यासा हूँ, कृपया करके मुझे पानी पिलाएँ। राजा की मीठी वाणी सुनकर साधु ने राजा को पानी दे दिया। तब राजा ने साधु से पूछा कि हे महाराज, आपने मेरे सेवक को पानी देने से क्यों इनकार किया था? तब साधु ने उत्तर दिया, हे महाराज, आपके सेवक की वाणी बहुत कटु थी और आपकी वाणी बहुत ही मीठी। तब राजा ने अपने सेवक को समझाया कि सेवक, मीठी वाणी ही हमारी सच्ची दौलत है। अपनी मीठी वाणी की सहायता से ही हम कोई भी कार्य कर सकते हैं। सेवक को राजा की समझाई हुई बात समझ आ गई और उसने साधु से माफ़ी मांगी। तो बच्चों, आशा करती हूँ आप सभी को कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी। धन्यवाद। खुश रहिए, सुखी रहिए।